Hello friends, welcome to all of you. Jeevan education में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है और हम डिस्कस कर रहे थे bpcchn के रिगार्डेड, यानी CHO bridge course और CHO training के सिलेबस को लेकर हम स्पेशल सेशंस के बारे में डिस्कस कर रहे थे, जिसके अंदर हम nutrition के रिगार्डेड डिस्कस किए थे लास्ट सेशन के अंदर, और उसमें भी हम डिस्कस कर रहे थे meal planning के रिगार्डेड, यानी मील मील किस तरीके से प्लान की जाती हैं, क्या गाइडलाइन है, क्या होता है meal planning, क्या ऑब्जेक्टिव्स है और कौन-कौन से फूड डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फूड्स एक दिन के अंदर लिए जाते हैं, वो हमने डिस्कस किया था लास्ट सेशन के अंदर। और लास्ट सेशन के, लास्ट सेशन के अंदर हमने डिस्कस किया था कि एक दिन के अंदर एक पर डे के अकॉर्डिंग क्या-क्या फूड लिया जाता है, लाइक, अ, ब्रेकफास्ट लिया जाता है, लाइक लंच लिया जाता है, लाइक डिनर लिया जाता है, लाइक इवनिंग टी टाइमिंग होता है, उनके अंदर क्या-क्या फूड, क्या-क्या आइटम्स हैं, क्या-क्या फूड मटेरियल्स हैं, क्या-क्या फूड आइटम्स हैं जो कि कंज्यूम किए जाते हैं। तो वन बाय वन हमने डिस्कस किया था। सबसे फर्स्ट वन हम ब्रेकफास्ट डिस्कस किए थे, जिसके अंदर हमने कहा था कि वन थर्ड या वन फोर्थ डेली रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसके अंदर कंज्यूम किया जाता है। उसके बाद इसके अंदर हमने ब्रेकफास्ट शेड्यूल देखा था, जिसके अंदर low cost menu, middle cost value और हाई कॉस्ट वैल्यू यानी कि मेन्यू, वेस्टर्न मेन्यू हमने देखा था। उसके बाद हमने लंच के रिगार्डेड डिस्कस किया था कि लंच के अंदर कौन-कौन से फूड हैं जो कि कंज्यूम किए थे, जो कि फूड खाए जाते हैं लंच के अंदर। जैसे कि हमने स्कूल चिल्ड्रन के अंदर हमने डिस्कस किया था कि अगर बच्चे हैं घर पर नहीं हैं, स्कूल गए हुए हैं, तो उनके लंच बॉक्स के अंदर क्या-क्या पैकअप किया जाता है, उनका टिफ़िन कैसे सेटअप किया जाता है कि वो ले जाने के लिए, कैरी आउट करने के लिए इजी हो और वो अच्छे से बच्चे सभी खाने को, जो भी लंच है वो खा लें। उसके अलावा एक पर्सन है जो कि हॉस्पिटल, हॉस्पिटल जाता है या फिर ऑफिस जाता है या फिर कहीं वर्कआउट करता है तो वहाँ पर जाता है, तो उसके टिफ़िन में क्या-क्या शेड्यूल किया जाना चाहिए वो हमने देखा था। और एक हॉलीडे यानी छुट्टी के दिन घर पर रहते हुए लंच किस तरीके से किया जाना है और कौन-कौन से फूड आइटम्स उसके अंदर इन्वॉल्व होते होते हैं वो हमने डिस्कस किए थे। और आफ्टर दैट हमने डिनर डिस्कस किया था कि एक डिनर के अंदर क्या-क्या फूड मटेरियल्स इन्वॉल्व किए जाते हैं, एक डिनर के अंदर क्या शेड्यूल होता है, डिनर के अंदर क्या-क्या लिया जाता है, वो हमने डिस्कस किया था। उम्मीद है फ्रेंड्स अभी तक जो भी हमने डिस्कस किया है वो सब आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके डेली लाइफ के लिए, आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एग्ज़ाम में तो क्वेश्चन आना ही आना है। एग्ज़ाम में क्वेश्चन आने के साथ ही आपके डेली लाइफ के अंदर, डेली रूटीन के अंदर जो डिनर, जो ब्रेकफास्ट, जो लंच आप करते हैं उसके रिगार्डेड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसके बारे में हमने लास्ट सेशन के अंदर डिस्कस कर लिया है। अब हम आज के सेशन के अंदर डिस्कस करने जा रहे हैं meal planning की स्टेप्स, यानी step of meal planning. Meal planning के अंदर क्या-क्या पॉइंट किस किस तरीके से करना है, कौन सा पॉइंट्स आपको याद रखना है, किस पॉइंट के रिगार्डेड क्या याद रखना है, कौन सी स्टेप्स आपको फॉलो करनी है एक meal planning के रिगार्डेड, यानी बेस्ट meal planning के रिगार्डेड आपको क्या-क्या पॉइंट्स याद रखने हैं, क्या-क्या बातें आपको ध्यान रखनी है कि आपका बेस्ट मील प्लान हो और आपके फैमिली का जो हेल्थ है वो स्टेटस बना रहे। तो उसी के हिसाब से हम स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को, आज के इस सेशन को, स्टेप ऑफ meal planning. और फाइनल टॉपिक है meal planning के रिगार्डेड और nutrition की इस यूनिट के रिगार्डेड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। डायरेक्टली क्वेश्चन आता है आपको शॉर्ट नोट्स के अंदर कि step of meal planning, meal planning के स्टेप आप बताइए कि कौन-कौन सी होती है। तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए, और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली इसी तरीके से डेली लाइव सेशन आप तक पहुंचते रहे। चलिए बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं स्टेप ऑफ meal planning. तो meal planning क्या होती है हमने देख लिया, meal planning के रिगार्डेड कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है वो हमने देख लिए सारे कुछ। अब डायरेक्टली और फाइनल टॉपिक्स हम डिस्कस कर रहे हैं meal planning और उसके स्टेप। तो meal planning के अंदर वन बाय वन हम स्टेप देखेंगे। फर्स्ट स्टेप इसके अंदर आप याद रखें, इंपॉर्टेंट स्टेप है। स्टार्ट कर रही हैं meal planning हम, लेकिन उससे पहले फर्स्ट पॉइंट आप देखिए कि क्या करेंगे। meal planning करने से पहले पहला पॉइंट आपको याद होना चाहिए कि meal planning हम स्टेप वाइज स्टार्ट कर रहे हैं, तो पहला स्टेप यही है आपका कि आपको पता होना चाहिए meal planning किस तरीके से की जानी चाहिए। meal planning के रिगार्डेड जितने भी डाइटरी न्यूट्रिएंट्स हैं, जितने भी डाइटरी न्यूट्रिएंट्स हैं, फाइबर्स हैं, उनके बारे में आपको याद होना चाहिए। कौन सा डाइट है किससे मिलेगा, कौन सा न्यूट्रिएंट है किस डाइट से मिलेगा, और कौन सा न्यूट्रिएंट है बॉडी बिल्डिंग फूड होता है, कौन सा न्यूट्रिएंट है एनर्जी गिविंग फूड होता है, कौन सा न्यूट्रिएंट है फैटी फूड होता है, वो नॉलेज आपको होना चाहिए। यानी जो भी एक इनेबल मील प्लानर है, एक मील प्लानर जो है उसको सारा कुछ याद होना चाहिए कि किससे कौन सा न्यूट्रेंट मिलेगा और किससे कौन सा न्यूट्रेंट मिलेगा, कौन सी डाइट लेने से कौन सा न्यूट्रेंट मिलेगा, कौन सी डाइट लेने से कौन सा न्यूट्रेंट ज़्यादा मिलेगा, वो जानकारी एक मील प्लानर को होना चाहिए। सबसे मेन और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आपके लिए याद रखने लायक हैं कि आपको nutrition के रिगार्डेड जो बेसिक जानकारी है वो होनी चाहिए, तभी जाकर आप meal planning कर सकेंगे। ठीक है, आई थिंक याद होना चाहिए। आई थिंक क्लियरली समझ आ गया है। अब स्टार्ट करते हैं first step. First step meal planning के फर्स्ट स्टेप में क्या होना चाहिए लिखा हुआ है, पढ़ते हैं। It start with considering a person's और the groups age, gender, physical activity for one full day from morning to night. यानी meal planning के रिगार्डेड फर्स्ट स्टेप ये है कि मॉर्निंग से लेकर मॉर्निंग से लेकर नाइट तक आप क्या खाएंगे, मॉर्निंग से लेकर नाइट तक आप क्या खाएंगे, यानी कह सकते हैं ब्रेकफास्ट से लेकर आप डिनर तक क्या खाएंगे, कौन सी डाइट लेंगे, उसका शेड्यूल आपको पहले देखना होगा। किसके according, according to person member, जो फैमिली मेंबर है उनके according, according to groups age, age group के अकॉर्डिंग आपको देखना होगा, अकॉर्डिंग टू जेंडर, जेंडर के अकॉर्डिंग आपको देखना होगा, अकॉर्डिंग टू फिजिकल एक्टिविटी, यानी फैमिली मेंबर किस तरह की, की फिजिकल एक्टिविटी करते हैं वो सारा कुछ आपको देखना होगा, तब जाकर आपको meal planning स्टार्ट करनी होगी। यानी कह सकते हैं कि meal planning वहाँ से शुरू होती है, वहाँ से मतलब एक सुबह से लेकर यानी मॉर्निंग से लेकर देर रात तक की ये प्लानिंग होती है, जिसके अंदर जो भी मील प्लानर है उसको जानना होगा कि जो पर्सन है उनका ग्रुप कैसा है, ग्रुप के अंदर एज ग्रुप क्या है, जेंडर क्या है, फिजिकल एक्टिविटी क्या है, इन सबको देखते हुए meal planning स्टार्ट की जानी होती है। यानी शुरू करने से पहले यह सारी जानकारी पर्सन को जानना होता है कि हम स्टार्ट करते हैं meal planning को, लेकिन उससे पहले यह जानकारी उसको होनी चाहिए। क्या क्या कब से शुरू हो जाती है meal planning स्टेप प्रोसेस, ये तब से शुरू हो जाती है जब से आप फैमिली के ग्रुप, उनके जेंडर, उनके फिजिकल एक्टिविटी को देखते हैं कि हाँ इनके फिजिकल एक्टिविटी ये है, इनका जेंडर ये है और इनके रिक्वायरमेंट ये हो सकती है, इनकी डेली रिक्वायरमेंट ये हो सकती है, उसके अकॉर्डिंग ही आप क्या करेंगे, उनके अकॉर्डिंग ही आप meal planning करेंगे। तो पहला स्टेप यही है कि जो भी meal planning है एक मॉर्निंग से लेकर नाइट तक क्या खाएंगे, कोई फैमिली है तो मॉर्निंग से लेकर नाइट तक क्या डाइट उनको देनी है, उसके बारे में आप सोचेंगे, थिंक करेंगे, विचार लगाएंगे कि पर्सन जो ग्रुप है, जो फैमिली है, उनके मेंबर की एज ग्रुप क्या है, क्या क्या एज है उनके मेंबर्स की। देन उनके जेंडर्स आप देखेंगे, मेल फीमेल, क्योंकि मेल और फीमेल में कंपैरिजन हमने फैक्टर अफेक्टिंग देखा था कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि meal planning को अफेक्ट करते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग देखेंगे। फिजिकल एक्टिविटी देखेंगे कि फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा करते ज़्यादा करते तो फूड कंज्यूम भी ज़्यादा होगा, कम करते तो कम कंज्यूम होगा, उसके अकॉर्डिंग हम उसको देख लेंगे। तो पहला स्टेप आई थिंक क्लियर हो गया होगा कि it start with the considering a persons और groups of Age, gender, physical activity for a one full day, एक फुल दिन के लिए, कहाँ से कहाँ तक, मॉर्निंग टू नाइट तक। यानी ये कब से स्टार्ट हो जाती है, ये प्रोसेस कब से स्टार्ट हो जाती है, ये तब से स्टार्ट हो जाती है जब से मॉर्निंग होती है और नाइट तक ये चलती है। यानी मॉर्निंग से नाइट तक क्या खाना है, एक फुल दिन में क्या खाना है, वहाँ के पर्सन की क्या रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग उसको स्टार्ट किया जाता है। I think clearly समझ में आ गया होगा पहला स्टेप। पहला स्टेप यही है कि पर्सन को जानकारी होनी चाहिए, पता करना चाहिए या इस बातें इस बारे में विचार करना चाहिए कि उस फैमिली की एज ग्रुप क्या है, उस फैमिली में जेंडर क्या क्या है, उस फैमिली में अब जेंडर क्या क्या है, मेल और फीमेल है, जेंडर कौन ज़्यादा है, यानी मेल फीमेल ज़्यादा है, फीमेल ज़्यादा है या मेल ज़्यादा है, उसके अकॉर्डिंग आप मील का डाइट का प्लान करेंगे। उसकी फिजिकल एक्टिविटी क्या है उसके अकॉर्डिंग आप मील का प्लान करेंगे एक पूरे दिन के लिए, मॉर्निंग टू नाइट के लिए। I think clearly हो गया होगा फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट हम डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट स्टेप है meal planning का। नेक्स्ट स्टेप है, सेकेंड स्टेप है, इसके अंदर आपको क्या करना है, थ्री मेजर मील्स। आप सबको पता है मैंने तीन मेजर मील जो कि लास्ट सेशन के अंदर डिस्कस किया। कौन कौन से three major meal? First thing breakfast, जिसको नाश्ता कहेंगे या फिर सुबह का खाना कहेंगे, नाश्ता कहेंगे या फिर मॉर्निंग मील कहेंगे, मॉर्निंग डाइट कहेंगे या सुबह का खाना कहेंगे। देन लंच, जिसको दोपहर का खाना कहेंगे, नाश्ता इसको कह सकते हैं। उसके अलावा third one that is dinner, जिसको रात का खाना कहते हैं। यानी मेजर रूप से हम देखें तो बेसिकली तीन मील होना चाहिए। उसके अलावा उसके अलावा यहाँ पर one two three small meal snack like mid morning, evening tea और स्नैक एंड बेड टाइम, ये अपन मान सकते हैं। यानी मॉर्निंग टाइम, इवनिंग टाइम और बेड टाइम, इस तरीके से भी आप मान सकते हो। या तो ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर कह सकते हो, कह दो, या फिर मॉर्निंग, इवनिंग और बेड टाइम आप कह सकते हो। जैसे आप मेडिसिन देते हैं, मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं डॉक्टर, जैसे मेडिसिन आप लेने को बोलते हैं वैसे ही डाइटरी पैटर्न रहता है, डाइट meal planning रहती है। आई थिंक क्लियरली समझ में आ रहा होगा। Can be plan one full day, एक पूरे दिन के लिए ये प्लान किया जाता है। डिटेल डिपेंड ऑन, और इनकी डिटेल की ब्रेकफास्ट में किस तरीके से लेना है, लंच में किस तरीके से लेना है और डिनर में किस तरीके से लेना है, वैसे तो मैंने आपको बता दिया है, लेकिन ये डिपेंड करता है उस एज ग्रुप को, उस फैमिली की एज ग्रुप को ये डिपेंड करता है, वर्क शेड्यूल को कि वो क्या फिजिकल एक्टिविटी करते हैं और फिजियोलॉजिकल स्टेटस पर डिपेंड करता है कि पर्सन की फैमिली के अंदर जो मेंबर हैं उनका फिजिकली स्टेटस कैसा है, फिजियोलॉजिकल स्टेटस कैसा है, उनका एज ग्रुप कैसा है, उनका जेंडर कैसा है, उसके अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कि उनको ब्रेकफास्ट में क्या खाना चाहिए, उनको लंच में क्या लेना चाहिए, उनको डिनर में क्या लेना चाहिए, वो उस पर डिपेंड करता है। तो बेसिकली तीन मेजर फूड है, तीन बेसिकली तीन टाइप के फूड है एक डे के, एक दिन के लिए वो लेने होते हैं, ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर, या फिर मॉर्निंग, इवनिंग या नाइट आप कह सकते हैं, या बेड टाइम आप कह सकते हैं। पर बेसिकली तीन फूड है, थ्री टाइप के फूड्स हैं जो कि कंज्यूम किए जाते हैं। आई थिंक क्लियरली समझ में आ गया होगा सेकंड स्टेप। नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड स्टेप, और थर्ड स्टेप के अंदर आपको ध्यान रखना है टाइमिंग। थर्ड स्टेप के अंदर आपको ध्यान रखना है gap between food each and every diet या मील गैप आपको याद होना चाहिए, आपको पता रखना है। ऐसा नहीं है सुबह खाना खाया और एक घंटे बाद लंच दे दिया, उसके बाद डिनर आपने दिया नौ बजे दस बजे नाइट को, तो वो डिस्टर्बेंस हो रहा है। आपको गैप ध्यान रखना है। देखिए गैप किस तरीके से याद रखना है। थर्ड स्टेप में आपको क्या याद रखना है, the gap of two to three, यानी दो से तीन घंटे should be kept between main meal और स्मॉल मील। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मेन मील, एक तो मेन मील होता है यानी फुल मील होता है और एक स्मॉल मील होता है। तो मेन मील और स्मॉल मील के बीच जो डिफरेंस होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, दो से तीन घंटे का होना चाहिए। यानी gap of two to three hour should be kept between main meal and small meal. ठीक है, मेन मील और स्मॉल मील के बीच का जो टाइमिंग होना चाहिए वो दो से तीन घंटे का होना चाहिए, और दो मेन मील या दो मेजर मील के अंदर टाइमिंग गैप होना चाहिए, that is four to six hour. यानी दो मेन और स्मॉल मील के बाद बात कर रहा हूं मैं, एक तो मेल मेन मिल्क मेन मील और एक स्मॉल मील। ठीक है, यानी कि भारी खाना और अच्छा खाना, कम खाना, एक तरीके से कह सकते हैं आप यहाँ पर, यहाँ तर यहाँ पर आप कह सकते हैं कि इसको आप डिनर मान लो और इसको आप लंच मान लो। ठीक है, इनके बीच का जो गैप होना चाहिए दो से तीन घंटे का आप मान सकते हैं। वैसे ही दो मेजर मील आप ले रहे हो, जैसे लंच भी आपने भारी ले लिया, लंच भी आपने भारी ले लिया और डिनर भी आप भारी वाला ले रहे हैं, तो यहाँ पर जो गैप है शुड भी कितना होना चाहिए, यहाँ पर जो गैप है कितना होना चाहिए, at least four to six hour का होना चाहिए, फोर टू सिक्स आवर का होना चाहिए। अदरवाइज पर्सन को भूख नहीं लगेगी, भूख नहीं लगेगी तो पर्सन खा नहीं पाएगा, और खा नहीं पाएगा तो उसका डिस्टर्बेंस हो जाएगा। तो ध्यान रहे, अगर आप स्मॉल मील और लार्ज मील या मेन मील या स्मॉल मील के बीच में देखें दो से तीन घंटे का टाइमिंग होना चाहिए एटलीस्ट। और अगर आप कहें कि हम तो दोनों खाना ही, दोनों ही फूड है अच्छी तरीके से खाएंगे, तो फिर आपके गैप होना चाहिए पाँच से छः घंटे का। अगर कम रहेगा तो फूड कंज्यूम नहीं कर पाएगा और आगे जाकर उसको जो फूड पैटर्न है वो डिस्टर्ब होने के चांसेस रहते हैं। तो I think clearly third step आपको समझ में आ गया होगा, गैप का ध्यान रखना है। यानी स्मॉल मील और मेन मील की बात करें तो उन दोनों के बीच में, स्मॉल और मेन मील की बात करें तो दो से तीन घंटे का टाइमिंग उनके बीच में होना चाहिए, गैप होना चाहिए। और दोनों ही मेजर मील या मेन मील की बात करें तो चार से पाँच घंटे का या छः घंटे का टाइमिंग उनके बीच में होना चाहिए, तभी जाकर पर्सन नेक्स्ट मील का खाना खा पाएगा, अदरवाइज वो नहीं खा पाएगा और उसका जो भी पैटर्न है वो डिस्टर्ब हो जाएगा। और डिस्टर्ब होने के बाद नेक्स्ट डे का जो मील पैटर्न है वो भी डिस्टर्ब रहेगा और हो सकता है उसको आगे जाकर कोई दिक्कत हो सके। तो ये ध्यान रखना है, meal planning तभी अच्छा माना जाएगा। अगर ये सब कुछ ध्यान रही जाएगी बातें तो ही एक मील प्लानर एक एबल प्लानर माना जाएगा, क्योंकि वो अच्छी तरीके से प्लान कर रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्टेप हम डिस्कस करते हैं फोर्थ स्टेप। और फोर्थ स्टेप के अंदर आपको टाइमिंग ध्यान रखना होगा कि ब्रेकफास्ट का टाइमिंग क्या होता है, लंच का टाइमिंग क्या होता है और डिनर का टाइमिंग क्या होता है। बेसिकली आप सबको पता होगा ब्रेकफास्ट हम सुबह खाते हैं, सुबह यानी 10 से 11 या कहें तो 7 से 8 10 तक 9 तक खाते हैं। उसके बाद लंच करते हैं 1 से 3 के बीच में और डिनर करते हैं 8 से 10 के बीच में। ये नॉर्मली आप सबको पता होगा, लेकिन एक बेसिक टाइमिंग में आपको बताऊं, एक बेसिक टाइमिंग आपको याद रखना है क्योंकि हम पढ़ रहे हैं step of meal planning, meal planning के स्टेप हम पढ़ रहे हैं, तो ध्यान रहे आपका शेड्यूल ये होना चाहिए कि आपका जो ब्रेकफास्ट है, आपका जो ब्रेकफास्ट है वो होना चाहिए सुबह मॉर्निंग में आपको लेना है एट टू टेन ए एम, यानी 8 बजे से लेकर 10 बजे तक आप अपना ब्रेकफास्ट कर ले। 8 से 10 बजे तक आप अपना ब्रेकफास्ट कर ले। देन लंच की बात करें तो लंच की टाइमिंग आपको टू टू थ्री आवर होता है। आपने देखा होगा बैंक के अंदर लंच टाइमिंग यही होता है, आप सबको पता होगा। और आपका एक्चुअली में जो लंच का टाइमिंग है वो भी यही होना चाहिए एज अ टीज, ठीक है। बाकी आधा घंटा एक घंटा ऊपर नीचे चलता है, करते हैं, लेकिन उससे आपका जो पैटर्न है वो चेंज हो सकता है, अल्टर हो सकता है, अफेक्ट हो सकता है। तो ध्यान रहे बेसिक टाइमिंग, अगर सुबह का भोजन आप ऊपर नीचे ले रहे हो, सुबह की डाइट ऊपर नीचे ले रहे हो, तो लंच भी ऊपर नीचे लो और डिनर भी ऊपर नीचे लो। ऐसा नहीं है सुबह का तो आपने सात बजे ही ले लिया और शाम का आपने सॉरी लंच आपने किया ही नहीं, नाइट को आपने कभी भी ले लिया, तो वो उससे आपका डाइटरी पैटर्न, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, एबनॉर्मल हो सकता है, ठीक है। फिर आप कहेंगे कि डाइजेशन हो रहा है, गैस प्रॉब्लम है, तो वो उसके हिसाब से होता है, ठीक है। तो ध्यान रहे आपका शेड्यूल थोड़ा सा सेटअप करना है अगर आपको अच्छी तरीके से और हेल्दी रहना है तो, क्योंकि अपन पढ़ रहे हैं meal planning, और meal planning के अंदर आप कंज्यूम करते हो बैलेंस डाइट, और बैलेंस डाइट तब कंज्यूम करोगे जब आप क्या करोगे, meal planning के शेड्यूल को, meal planning के स्टेप्स को फॉलो करोगे। चलिए बढ़ते हैं। तो आपने ब्रेकफास्ट आपको करना है सुबह आठ बजे से दस बजे के बीच में, और लंच टाइमिंग आपका रहता है दो से तीन बजे के बीच में, या एक से तीन आप मान लेते हैं, यहाँ पर एक से तीन तक आप कर सकते हैं। उसके अलावा आपका डिनर टाइमिंग होता है आठ बजे से नौ बजे के बीच में, आठ से दस तक भी आप रेंज कर सकते हो, ठीक है। तो आठ बजे तक, आठ से नौ तक आप नॉर्मली मानते हैं, और ज़्यादा ही दिक्कत हो तो फिर आठ से दस बजे तक आप इसको रेंज में मान लेते हो, लेकिन ये शेड्यूल आपको फॉलो करना होता है और यही स्टेप है आपका फोर्थ। नेक्स्ट स्टेप हम डिस्कस करते हैं meal planning का। नेक्स्ट स्टेप हम डिस्कस करते हैं, लेकिन अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर दीजिए, ताकि आने वाली इसी तरीके से आपको daily up to date classes available हो सके। चलिए बढ़ते हैं आगे, चलिए बढ़ते हैं आगे और आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्टेप। नेक्स्ट स्टेप में आपको डिस्कस करना ये है, नेक्स्ट स्टेप में आपको याद ये रखना है क्योंकि हम पढ़ रहे हैं meal planning और meal planning के स्टेप। तो नेक्स्ट स्टेप आपकी नेक्स्ट स्टेप है फोर्थ या फिफ्थ स्टेप है, फिफ्थ स्टेप मान के, ठीक है, फिफ्थ स्टेप है। इसके अंदर आपको ध्यान रखना है यूज द food pyramid. अब food pyramid के बारे में आपने पढ़ा होगा, आई थिंक आप सबको पता होगा food pyramid के बारे में, और नहीं पता है तो हम पढ़ रहे हैं nutrition bpcchn के रिगार्डेड, CHO Bridge Course के रिगार्डेड, तो food pyramid के बारे में भी हम डिटेल से पढ़ेंगे जो कि आपके नेक्स्ट यूनिट के अंदर दिया हुआ है। नेक्स्ट यूनिट के अंदर हम डिस्कस करेंगे अच्छी तरीके से, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि food pyramid एक्चुअली में होता क्या है। तो देखिए आप इस डायग्राम को जस्ट अ मिनट, एक बार मैं आपको डायग्राम प्रेजेंट कर देता हूँ और उस डायग्राम को आप देखिए, आपको समझ में आएगा फूड प्लानिंग। देखिए यहाँ पर food pyramid, sorry food pyramid. तो देखिए यहाँ पर food pyramid के अंदर आपको पॉइंट क्या याद रखना है। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए अच्छी तरीके से आपको डायग्राम दिख रहा होगा, डायग्राम में इमेज के अकॉर्डिंग आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर ये पिरामिड बना हुआ है, पिरामिड तो आप जानते होंगे, पिरामिड तो आप जानते होंगे, जैसे कि आपने मास्लो हायरार्की थ्योरी देखी है, उसमें सबसे नीचे बॉटम पे क्या आता है, फिजियोलॉजिकल नीड आती है, यानी जो जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है उसके बिना पर्सन सर्वाइव नहीं करता है, वो कहाँ पर आता है, नीचे आता है बॉटम पे। कहाँ आता है, बॉटम पे आता है। और ऊपर ही ऊपर कौन आता है, ऊपर ही ऊपर कौन आता है, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन आता है, उसके बिना भी पर्सन सर्वाइव कर सकता है, लीस्ट नीड आप उसको बोलते हैं। ऐसे ही है, तो यहाँ पर भी पिरामिड वही होता है कि नीचे से ब्रॉड हो, यानी कि ब्रॉड जिसकी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है वो ब्रॉड पार्ट हो, और जिसकी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है वो एक थिक पार्ट मान सकते हैं, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जिसकी बॉडी को सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है दैट इज सीरियल्स और मिलेट्स, दैट इज सीरियल्स और मिलेट्स, और ये मेजर पोर्शन में शो हो रहा है। आप देख पा रहे होंगे ये नीचे वाला जो भी पोर्शन है ये मेजर पोर्शन के अंदर शो हो रहा है। इट मीन्स कह सकते हैं कि सीरियल्स और मिलेट्स जितने भी हैं, जितने भी अनाज हैं, जितने भी अनाज के टाइप हैं, वो सारे कहाँ पर आएंगे, एक ब्रॉड पार्ट में ज़्यादा बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है, इसीलिए सबसे बॉटम में इनको शो कर रखा है। लिखा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे डायग्राम के अंदर cereals and millets that is that is thirty gram each यहाँ पर लिखा हुआ है। बाकी डिटेल से हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट यूनिट के बारे में जब इसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए फर्स्ट पोर्शन आपने देख लिया, ये वाला फर्स्ट पोर्शन जिसको सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट आपको होगी। उसके बाद सेकंड पोर्शन में आप देखेंगे, सेकंड पोर्शन में आप देखेंगे जितने भी वेजिटेबल्स हैं वो आ जाएंगे, जितने भी फ्रूट्स हैं वो आ जाएंगे, यानी वेजिटेबल और फ्रूट्स सेकंड पोर्शन के अंदर आएंगे, जिनका रिक्वायरमेंट, जिनका पोर्शन आप देखिए कंपेयर टू सीरियल और मिलेट से कम है।
यानी सीरियल सबसे ज़्यादा अमाउंट में आपको लेनी है। उसके बाद वेजिटेबल और फ्रूट्स आपको लेने हैं। देन आगे बढ़े थर्ड पोर्शन पे, थर्ड पोर्शन पे हम पढ़े तो यहाँ पर है मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट, उसके अलावा पल्सेज, एग, मीट और फिश। ठीक है, मिल्क से रिलेटेड सारे प्रोडक्ट, उसके अलावा पल्सेज यानी दालें हैं, उसके अलावा एग, अंडा, मीट है और फिश हैं। ये सारे रिक्वायरमेंट है थर्ड पोर्शन में, यानी इनकी रिक्वायरमेंट आपको होती हैं। अगर आप कंज्यूम करते हैं तब भी चलेगा, नहीं कंज्यूम करेंगे तब भी इनकी फुलफिलमेंट दूसरे सब्सटेंस से ले ली जाती है। ठीक है, तो थर्ड पोर्शन पे यहाँ पर आप लेंगे। उसके बाद फिफ्थ पोर्शन, फोर्थ पोर्शन है, सॉरी फोर्थ पोर्शन है। फोर्थ पोर्शन के आपके अंदर आपकी रिक्वायरमेंट आ जाती है फैट से रिगार्डेड, फैट और शुगर, फैट और शुगर यानी फैट और कार्बोहाइड्रेट से रिक्वायरमेंट आपकी आती हैं। तो यहाँ पर फोर्थ नंबर में है। तो आप देख पा रहे होंगे ये food pyramid है और इसके अकॉर्डिंग आपको फॉलो करना होता है। यानी एक एलिजिबल फूड प्लानर को याद होना चाहिए कि एक बैलेंस डाइट के अंदर एक food pyramid क्या होता है। हालांकि ये जो food pyramid है ये प्रेग्नेंट लेडी के लिए है, लेकिन एज इट इज़ ऐसा ही पिरामिड आपको आपकी हेल्थ के लिए रिक्वायर होता है। ये प्रेग्नेंट लेडी के लिए बनाया हुआ है पिरामिड, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। बाकी इसको डिटेल से हम डिस्कस करेंगे सेकंड यूनिट के अंदर। आई थिंक क्लियरली समझ में आ गया होगा food pyramid. आई थिंक बढ़ते हैं और हम हमारे टॉपिक पर चलते हैं। स्टेप पढ़ रहे थे हम meal planning के रिगार्डेड, तो food pyramid मैंने रिप्रेजेंट करना ज़रूरी समझा, इसलिए मैंने यहाँ पर रिप्रेजेंट किया। बाकी आगे बढ़ते हैं और हम डिस्कस कर रहे थे स्टेप ऑफ meal planning, जिसके अंदर हम नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस कर रहे थे, जिसके अंदर डिस्कस किया था हमने कि यूज़ द food pyramid, यानी आपको food pyramid को यूज़ करते हुए अपनी जो meal planning है वो करनी चाहिए। यानी food pyramid के अकॉर्डिंग ही आपको फूड ग्रुप को सेलेक्ट करना होगा। फूड प्लानिंग करते हुए food pyramid के अकॉर्डिंग ही आपको फूड को सिलेक्शन करना होगा। किसके लिए? meal planning के अंदर। यानी meal planning आप कर रही हैं तो food pyramid को देखते हुए आपको फूड को, डाइट को सेलेक्ट करना होगा अकॉर्डिंग टू फैमिली मेंबर्स की एज के अकॉर्डिंग, जेंडर के अकॉर्डिंग, उनके फिजिकल एक्टिविटी के अकॉर्डिंग। आई थिंक क्लियरली समझ में आ रहा होगा ये वाला पॉइंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। आई थिंक ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं step of family planning, sorry step of meal planning के रिगार्डेड। meal planning के अंदर नेक्स्ट पॉइंट है, आप देख पा रहे होंगे, आई थिंक क्लियरली समझ में आ, समझ में आ रहा होगा। चलिए बढ़ते हैं। Each main meal should be contain one to two items From each food group like energy giving food या energy providing food, body building food और प्रोटेक्टिव फूड ग्रुप। देखिए मैंने आपको बताया है, हम nutrition पढ़ रहे थे, nutrition के स्टार्टिंग में ही आपको कहा था कि कौन सा न्यूट्रिएंट है, किस टाइप का है, एनर्जी गिविंग फूड कौन है, बॉडी बिल्डिंग फूड कौन है और प्रोटेक्टिव फूड कौन है। यहाँ पर लाइन ये लिखी हुई है कि जितनी भी मील आप लेते हो, जितनी भी मील आप लेते हो, यहाँ पर साफ लिखा हुआ है ईच मेन मील, यानी जितनी भी मुख्य मील आप लेते हो, जितने भी मुख्य खाना आप खाते हो, जितना भी मुख्य भोजन आपका होता है, उसके अंदर एटलीस्ट वन से टू आइटम्स होने चाहिए, वन से टू आइटम होने चाहिए। किसके अंदर से? फ्रॉम ईच फूड ग्रुप, यानी ईच फूड ग्रुप यानी फूड किसका होना है। मा-, मान के चलिए आप ये खाना बना रहे हो, आप ये वाला भोजन बना रहे हो, आप ये वाला मेन भोजन बना रहे हो। अब इस भोजन के अंदर आपके, इस भोजन के अंदर आपके आइटम्स प्रोटीन के रिगार्डेड भी होने चाहिए, आपके आइटम्स कार्बोहाइड्रेट के रिगार्डेड भी होने चाहिए, कुछ अमाउंट में फैट के रिगार्डेड भी होने चाहिए, कुछ अमाउंट में विटामिन्स के रिगार्डेड भी होने चाहिए, कुछ अमाउंट में मिनरल्स के रिगार्डेड भी होने चाहिए और वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट के रिगार्डेड भी होने चाहिए। यानी सभी प्रकार के जो ग्रुप हैं उनसे आपका जो मील प्लान हो रहा है उसके अंदर उसका एलिमेंट होना चाहिए, यानी जो मील मेन मील आप बना रहे हो उसके अंदर उनका इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। लिखा हुआ है हिसाब से आप यहाँ पर देखिए, एनर्जी प्रोवाइडिंग फूड का एलिमेंट होना चाहिए, energy providing food that is carbohydrate और फैट। आई थिंक आपको क्लियरली याद होगा क्योंकि रिपीटेडली कंटिन्यूअसली मैं रिपीट कर रहा हूँ आपको बार बार। उसके बाद लिखा हुआ है body building food that is protein, that is protein यानी प्रोटीन एलिमेंट्स भी उसके अंदर होने चाहिए, वन टू टू आइटम्स उनके अंदर होने चाहिए जो भी मील आप प्लान कर रहे हैं। उसके बाद protective food that is protective food यहाँ पर लिखा हुआ है दैट इज विटामिन्स और मिनरल्स। आई थिंक क्लियरली आपको याद होगा। तो जो भी मील आप तैयार कर रही हैं उसके अंदर एक से दो आइटम आपके सभी ग्रुप के जो फूड ग्रुप है उनके अंदर से होना चाहिए। आई थिंक क्लियरली समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। उसके अलावा the fourth food group of fat sugar should be included moderation, यानी इन ग्रुप के अलावा आपका फैट और शुगर भी कुछ अमाउंट में वहाँ पर मॉडरेशन के लिए ज़रूरी होता है। यानी आप जो भी मील बना रहे हो उसके अंदर आपका कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, प्रोटीन्स होना चाहिए, विटामिन्स मिनरल्स होना चाहिए, साथ ही फूड और कुछ अमाउंट में शुगर भी होनी चाहिए आपके food और आपके बॉडी हेल्थ के लिए। आई थिंक क्लियरली पॉइंट समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आई थिंक क्लियरली समझ में आ गया होगा। अगर देखिए फ्रेंड्स कोई पॉइंट आपको समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपके लिए कमेंट सेक्शन खाली है। और आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया हुआ है Instagram का और telegram का, वहाँ पर जुड़ सकते हैं और Instagram पर मुझे पर्सनली बात भी कर सकते हैं और पर्सनली जो भी आपका डाउट है वो क्लियर करवा सकते हैं। आई थिंक यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट स्टेप हम डिस्कस करते हैं। टेक्निक्स, सॉरी हम बढ़ रहे हैं स्टेप ऑफ meal planning के रिगार्डेड और नेक्स्ट स्टेप आपके सामने है। देखिए स्टेप के अंदर लिखा हुआ है, साफ साफ एज इट इज समझने की कोशिश करना। If the individual has a three meal pattern, एक पर्सन है जो तीन मील पैटर्न को फॉलो कर रहा है, यानी कोई पर्सन है जो कि तीन मील ले रहा है। तीन मील मतलब कौन सा? तीन मील मतलब कौन सा? लाइक वो ब्रेकफास्ट ले रहा है, लाइक वो लंच ले रहा है, लाइक वो डिनर ले रहा है, ये तीन पार्ट वो ले रहा है। तो उसके ईच मील पैटर्न के अंदर अप्रोक्सीमेटली वन थर्ड पोर्शन लेना है, यानी एक दिन के अंदर बॉडी के अंदर जितनी भी रिक्वायरमेंट होती हैं उसका वन थर्ड पार्ट उसको लेना है। याद रखें वन थर्ड पार्ट उसको लेना है, जिसके अंदर हमने कहा है कि ब्रेकफास्ट के अंदर वन थर्ड से वन फोर्थ तक ले सकता है, उसके अलावा वन, वन थर्ड लंच में लेना है और वन थर्ड से, अ, वन फोर्थ तक वो डिनर में ले सकता है। ये हमने जनरली कहा था लास्ट क्लास के अंदर, लास्ट सेशन के अंदर, आई थिंक आपको याद होगा। चलिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो इस पॉइंट के अंदर ये मेंशन किया हुआ है, इस पॉइंट के अंदर ये है, आपको ये याद रखना है। अगर कोई पर्सन जो कि तीन मील यानी थ्री मील पैटर्न को फॉलो करता है तो उसकी ईच मील के अंदर each meal should be contributed approximately one third of the nutritional requirement. ठीक है, यानी एक दिन के अंदर जितना भी रिक्वायरमेंट होता है उसके अंदर अगर कोई पर्सन तीन मील पैटर्न फॉलो कर रहा है, यानी ब्रेकफास्ट, डिनर और लंच फॉलो कर रहा है, तो उसके अंदर ईच मील के अंदर एटलीस्ट अप्रोक्सीमेटली वन थर्ड पोर्शन होना चाहिए, याद रखें। उसके अलावा इसी पॉइंट में मेंशन किया हुआ है if the person has more than three meal, यानी एक पर्सन ऐसा भी है जो कि तीन से ज़्यादा मील फॉलो करता है, यानी एक दिन के अंदर तीन से ज़्यादा बार खाना खाता है, तो उसके अंदर क्या होना चाहिए। देखिए one third of requirement should be consumed in breakfast. Breakfast के अंदर एक थर्ड यानी वन थर्ड पोर्शन लेना है ब्रेकफास्ट के अंदर, बाकी रिमेनिंग जो तीन टाइम वो खाएगा, तीन टाइम वो लेगा या चार टाइम वो लेगा, उसके अकॉर्डिंग बाकी रिमेनिंग को वो क्या किया जाता है, डिस्ट्रीब्यूट कर लिया जाता है। लेकिन फर्स्ट टाइम जो आप ले रहे हैं, फर्स्ट टाइम वो लेगा, ब्रेकफास्ट लेगा, उसके अंदर उसको क्या लेना होगा, वन थर्ड पोर्शन लेना होगा। आगे लिखा हुआ है the rest of the day requirement is to be distributed among the different meal. Like एक पर्सन है एग्जाम्पल से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा, आई थिंक समझ में तो आ गया होगा आपको, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। तो एक पर्सन है जो कि तीन मील ले रहा है, अब तीन मील ले रहा है तो उसके अंदर तीन फूड इस तरीके से होगा कि वो पहला ब्रेकफास्ट करेगा जिसके अंदर एक से one third to one fourth तक वो ले सकता है, उसके अलावा वन थर्ड लेगा और इसमें वन थर्ड से वन फोर्थ तक वो ले सकता है, ऐसा हमने नॉर्मली पढ़ा है। लेकिन पर्सन यहाँ पर अगर तीन से ज़्यादा, तीन से ज़्यादा मील ले रहा है तो उसके अंदर भी तीन से ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन जो ब्रेकफास्ट वो करेगा, सुबह का जो खाना वो खाएगा, उसके अंदर तो वन थर्ड ही लेना पड़ेगा, वन थर्ड ही लेना पड़ेगा। रिमेनिंग जो बचा हुआ है उसको अदर स्टेप के अंदर वो डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, यानी पूरी रिक्वायरमेंट उसको चाहिए तो पहला स्टेप ब्रेकफास्ट के अंदर वन थर्ड लेना होगा, बाकी के अंदर वो अपने डेली रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट कर देगा कि उसको डिनर में कितना लेना है, उसको लंच में कितना लेना है, और अदर दूसरा मील को ले रहा है, अदर दूसरा मील वो ले रहा है तो उसके अंदर उसको कितना लेना है, ये वो खुद से मील प्लानर डिस्ट्रीब्यूट करेगा। ठीक है, तो अपन बात कर रहे हैं स्टेप ऑफ meal planning की, और meal planning कौन करेगा, एक मील प्लानर करेगा। तो मील प्लानर है, अगर उसको पता चलता है कि पर्सन है तीन से ज़्यादा मील लेता है, यानी एक दिन में तीन से ज़्यादा बार खाना खाता है, तो उसके अकॉर्डिंग उसकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग उसको डिस्ट्रीब्यूट करेगा। यानी फर्स्ट टाइम तो उसको देना होगा, ब्रेकफास्ट में देना होगा वन थर्ड पोर्शन, और उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट टाइमिंग में डिफरेंट डिफरेंट देकर वो डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। आई थिंक क्लियरली आपको समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्टेप हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर है, आई थिंक आपको याद होगा, आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर है। देखिए देखिए मैंने इसके अंदर आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी telegram चैनल पर, ठीक है। तो इसके अंदर मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे भी होंगे जो कि जीएनएम बेसिस से होंगे, तो उनको थोड़ा सा पॉइंट समझ में में दिक्कत हो सकती है, इसलिए मैंने दोनों लैंग्वेज यहाँ पर चूज़ किए हैं, दोनों लैंग्वेज यहाँ पर आपको पीडीएफ प्रिपेयर किया है, ठीक है। तो डोंट वरी, आपको प्रिपरेशन और आपके जो भी पीडीएफ नोट्स हैं अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है, telegram चैनल पर, या फिर आपको कई अदर मेथड से मैं आपको बता दूंगा, वो इन्फॉर्म आपको कर दूंगा। लेकिन अभी आप कंटिन्यूसली बने रहिए जीवन एजुकेशन पर, हर सेशन आपको अवेलेबल होगा और हर टॉपिक आपको बताया जाएगा, डोंट वरी। चलिए बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट स्टेप हम डिस्कस कर रहे थे। नेक्स्ट स्टेप के अंदर पढ़ते हैं क्या है। फॉर अ माइनर और small meal, even a single food preparation, cooked food, raw food like fruit is sufficient. यानी यहाँ पर सिंपल सी लैंग्वेज में ये लिखा हुआ है कि अगर कोई माइनर और स्मॉल मील आप ले रहे हो, जैसे कि मान के चलो ब्रेकफास्ट आप ले रहे हो, तो इसमें ज़रूरी नहीं है आप कुछ बनाकर ही खाएं, घर पे कुछ बनाकर ही खाएं, ज़रूरी नहीं है। आप उसके अंदर सिंगल फूड प्रिपरेशन भी कर सकते हो, यानी कुछ थोड़ा बहुत बनाकर खा सकते हो। उसके अलावा ज़रूरी नहीं है आप कुक्ड फूड ही खाएं, ज़रूरी नहीं है आप कुक्ड फूड ही खाएं, आप कच्चा खाना भी खा सकते हो। कच्चे खाने से मतलब ये नहीं है आप आटे को खाने लग जाए, आप किसी और आलू पोटैटो को खाने लग जाए, ऐसा नहीं। कच्चे खाने से मतलब आप फ्रूट्स ले सकते हो, फ्रूट्स ले सकते हो, उसके अंदर वेजिटेबल्स में कैरेट्स वगैरह आते हैं, वो सारे आप ले सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो ध्यान रहे ये पॉइंट्स आपको याद रखना। उसके अलावा care should be taken that none of these meal specially minor meal और snacks are not calorie rich और energy dense, which is often is in the case here, uh, preference should be given to the nutrient dense food। देखिए ये पॉइंट हमने लास्टली क्लासेस के अंदर मेंशन किया था, शायद आई थिंक हमने एम या ऑब्जेक्टिव के अंदर इसको डिस्कस किया था, जिसके अंदर हमने देखा था कि हमें वो फूड लेना चाहिए जिसमें क्या हो, न्यूट्रेंट हो, सफिशिएंट अमाउंट में न्यूट्रेंट हो, ना कि उसके अंदर स्पेशली कैलोरी हो, ना कि उसके अंदर स्पेशली एनर्जी हो, ऐसा फूड हमें नहीं लेना है। यानी एक सफिशिएंट अमाउंट में न्यूट्रेंट अवेलेबल हो वही फूड हमें लेना है, उसी का ही हमें प्लानिंग करना है। तो यहाँ पर लिखा यही है इस स्टेप के अंदर कि आपको अगर स्मॉल मील आप ले रहे हो, माइनर मील आप ले रहे हो, तो सिंगल प्रिपरेशन वाला फूड आप खा सकते हो, कुक्ड फूड यानी कच्चा खाना आप खा सकते हो, sorry raw food like fruits और वेजिटेबल्स आप ले सकते हो, ये सफिशिएंट होता है, ठीक है, एक सिंगल फूड के लिए, एक माइनर फूड के लिए। उसके अलावा, उसके अलावा आपको याद ये रखना है, उसके अलावा आपको याद ये रखना है कि आपको क्या नहीं करना है, ऐसा फूड नहीं खाना है, ऐसा फूड नहीं लेना है जो कि स्पेशली, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है केयर शुड बी टेकन, यानी आपको याद ये रखना है none of the meal specially minor meal snacks are calorie not calorie rich energy dense, यानी याद ये रखना है आपको कि इन द केस आपको याद ये रखना है कि आपके मील के अंदर स्पेशली कोई कैलोरी वाला फूड नहीं होना चाहिए, स्पेशली कोई एनर्जी वाला फूड नहीं होना चाहिए। आपका जो फूड है, आपका जो मील प्रिपेयर हो रहा है वो न्यूट्रिएंट डेंस फूड होना चाहिए, यानी आपको सफिशिएंट अमाउंट में न्यूट्रिएंट अवेलेबल हो वैसा फूड ही आपको लेना है, ना कि आपको स्पेशली कैलोरी वाला फूड लेना है, कैलोरी रिच फूड लेना है या फिर एनर्जी डेंस फूड लेना है। आई थिंक क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। आई थिंक इस पॉइंट को अच्छी तरीके से समझ में आया होगा कि आप, अ, स्मॉल मील ले रहे हो तो उसके अंदर ज़रूरी नहीं है कुछ बनाकर खाए, फ्रूट्स वगैरह ले सकते हैं, वो आपका सफिशिएंट हो जाएगा क्योंकि स्मॉल मील आप ले रहे हो। उसके बाद आपको बात ये याद रखनी है कि जो भी मील आप प्रिपेयर कर रहे हो, जो भी डाइटरी पैटर्न आप बना रहे हो, उसके अंदर ऐसा मील नहीं बनाना है जिसके अंदर केवल आपको कैलोरी मिले, ऐसा मील नहीं बनाना है जिससे केवल आपको एनर्जी मिले, ऐसा मील बनाना है आपको जिसमें आपको क्या मिले, न्यूट्रिएंट मिले, सफिशिएंट अमाउंट में न्यूट्रिएंट मिले, ऐसा फूड आपको बनाना है। That is best meal planning, that is best meal planning, याद रखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आई थिंक यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर है, consider the monthly income and monthly sorry consider the monthly income and money spend on the food, availability of food in season and food preference of the individual while selecting the food items. देखिए यहाँ पर ये बात ये आ रही है, स्टेप के अंदर ये लिखा हुआ है कि अगर आप meal planning कर रहे हैं तो meal planning करते समय आपको ध्यान ये रखना है कि आपकी जो मंथली इनकम है वो क्या है, मंथली इनकम कितना आप फूड पर स्पेंड कर रहे हो, फूड के लिए कंज्यूम कर रहे हो, खर्च कर रहे हो। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है availability of food in season, season के अंदर उस मौसम के अंदर कौन से फूड की अवेलेबिलिटी है, और food preference of a individual while selecting the food item. और ध्यान रखना है कि उस पर्सन के अंदर फूड प्रेफरेंस कितना है, यानी उसकी ज़रूरत कितनी है। आई थिंक क्लियरली समझ में आया होगा कि फूड प्लानर क्या करेगा, मील प्लानर क्या करेगा, पहले चेक करेगा इनकम को, मंथली इनकम क्या है और कितना इनकम वो फूड पर स्पेंड करने वाले हैं। उसके अलावा सीजन के अकॉर्डिंग फूड अवेलेबिलिटी क्या है और पर्सन की फूड प्रेफरेंस क्या है, यानी पर्सन की ज़रूरत क्या है, पर्सन के अंदर रिक्वायरमेंट क्या है, उन सबको देखते हुए एक मील प्लानर क्या करेगा, फूड आइटम को सेलेक्ट करेगा। क्या करेगा, फूड आइटम को सेलेक्ट करेगा और सेलेक्ट करके क्या करेगा, मील प्लान करेगा, मील प्लान करेगा। ठीक है, आई थिंक क्लियरली स्टेप समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट के बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है राइट द मेन्यू प्लान। यानी जब आप सब कुछ देख लेते हैं, सब कुछ आपको पता चल गया, अभी फॉलोइंग जो ऊपर हमने स्टेप्स देखी उनके अंदर ऑल ओवर सबको सब कुछ आपको पता चल गया। अब आपको क्या करना है, एक मेन्यू मेन्यू प्लान करना है। जैसे कि आपने स्कूल्स वगैरह में देखा होगा फोसार के लिए प्लान्स लगे हुए होते हैं, वैसे ही आप सबको पता चल गया, सब कुछ पता चल गया एक मील प्लानर को क्या-क्या होना चाहिए। तो आपको क्या करना है, एक मील प्लान करना है जिसके अंदर each meal giving name of food preparation along with the quantity और household measure measures household measures उसके अंदर होने चाहिए। यानी अब आपको meal planning स्टेप के रिगार्डेड आपको मील प्लान बनाना होगा, यानी एक परफॉर्मा बनाना होगा, एक मेन्यू आपको बनाना होगा जिसके अंदर आपको जो भी फूड गिविंग करना है, जो भी फूड आप ले रहे हो उसका डिटेल्स होना चाहिए, उसका नाम होना चाहिए, food preference sorry food preparation होना चाहिए, किस तरीके से किस दिन कौन सा फूड बनेगा, उसके अलावा उसकी क्वांटिटी होनी चाहिए, कितना फूड बनेगा। और उसके अलावा हाउस होल्ड मेजर्स जो है वो सारे कुछ वहाँ पर मेंशन होने चाहिए, यानी मेन्यू के अंदर वो सारी चीज़ें होनी चाहिए। यानी write the menu for each meal giving the name of the food preference या food preparation along with the quantity in household measures, यानी ये सारा कुछ डिटेल्स उसके अंदर होना चाहिए। यानी फाइनली कहे तो एक मील मेन्यू तैयार करना चाहिए जो कि सारी डिटेल्स रखता होगा, जिसके अंदर सब कुछ होगा। मील यानी मील कौन सी लेनी है, कौन सा फूड लेना है, कौन से फूड के अंदर न्यूट्रिएंट क्या-क्या है, उसके अलावा उसकी क्वांटिटी क्या है और किस टाइमिंग में वो ज़रूरत होती है, वो सारा कुछ मेन्यू। जैसे आपने होटल में गए होंगे, रेस्टोरेंट में गए होंगे, तो वहाँ पर आपको मील प्लानर लेकर आता है, एक मेन्यू लेकर आता है, उसके अंदर स्टेप वाइज दिए हुए होते हैं, वैसे ही आपको रखना है। आपको वहाँ पर प्राइस नहीं रखना है। अगर घर से, घर के लिए आप प्लान कर रहे हो, अगर होटल या कहीं रेस्टोरेंट के लिए प्लान कर रहे हो तो उसमें प्राइस आएगी, और घर के लिए प्लान कर रहे हो तो उसमें प्राइस नहीं आएगी, बाकी क्वांटिटी वही आएगी। ठीक है, आई थिंक समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं, इस पॉइंट के अंदर लिखा हुआ है, देखिए, make a table for representation of food preparation in each meal. देखिए मेन्यू जो बना रहे हो उसके अंदर आपको टेबल रिप्रेजेंट करना होगा कि ईच टाइम में आपको कितना खाना बनाना है, कितना भोजन आपको बनाना है, कितना मील आपको बनाना है। उसके अलावा मेन फूड इंग्रेडिएंट, यानी मेन जो आप फूड प्रिपेयर कर रहे हो उसके अंदर मटेरियल्स क्या-क्या होंगे used in each food preparation, जिसको आप फूड बनाने के लिए तैयार करोगे या लेगो काम में लोगे। आई थिंक क्लियरली आ रहा होगा समझ में कि आपको मेन्यू जो बना रहे हो उसके अंदर एक टेबल इंडेक्स आप बनाएंगे, उसके अंदर आप रिप्रेजेंट करेंगे कि फूड कौन सा आप बना रहे हो, उस फूड के अंदर क्या-क्या मटेरियल्स आप काम में लेंगे और फूड प्रिपरेशन किस तरीके से होगी, उसका अमाउंट आप उसके अंदर डालोगे, उसका अमाउंट उसके अंदर लिखोगे मेन्यू के अंदर। उसके अलावा एक कॉलम उसके अंदर, कॉलम भी आपको उसके अंदर रिप्रेजेंट करने हैं, कॉलम भी आपको बनाने हैं। Further added to calorie, calorie कितनी कैलोरी ऐड करनी है उसके अकॉर्डिंग आप उसको कॉलम बनाकर रिप्रेजेंट करोगे। और न्यूट्रिएंट क्या करोगे, कैलकुलेटर, जो भी न्यूट्रिएंट आपने फूड ग्रुप एज ग्रुप के अकॉर्डिंग, अ, कैलकुलेट की है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए एक कॉलम और बना दोगे, ऐड कर दोगे टेबल के अंदर, जिसमें रिप्रेजेंट कर दोगे किस पर्सन को इतनी कैलोरी की रिक्वायरमेंट होती है और उसके अकॉर्डिंग इतना इतना काम में लिया जाता है। आई थिंक पॉइंट समझ में आया होगा। और आपने इस तरीके के मेन्यूज़ भी देखे होंगे फैमिलीज़ के अंदर या फिर कहीं पर देखे होंगे। आई थिंक क्लियरली समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट स्टेप डिस्कस करते हैं meal planning स्टेप के रिगार्डेड। तो नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए, for calculation of nutritive value of, sorry point है, for calculation of nutritive value for selected nutrient refers to the book of nutritive value of Indian books. देखिए एक मील प्लानर को काफ़ी जानकारी होनी चाहिए meal planning किस तरीके से करना चाहिए, कौन सा न्यूट्रिएंट क्या रिक्वायरमेंट होती हैं। जैसा कि आप न्यूट्रिएंट पढ़ रहे हो तो हमने स्टार्टिंग से ही पढ़ा था प्रोटीन के अंदर, कार्बोहाइड्रेट के अंदर, प्रोटीन, उसके अलावा विटामिन के अंदर डेली रिक्वायरमेंट पढ़ा था, तो वो सारी जानकारी होनी चाहिए। अगर आपको जानकारी नहीं है, अगर मील प्लानर को जानकारी नहीं है तो फिर वो कुछ बुक्स आती हैं, न्यूट्रिटिव वैल्यू रिगार्डेड बुक्स आती है, उनको प्रीफर कर सकते हैं nutrition के कैलकुलेशन के रिगार्डेड कि किसी पर्सन को एज क्या है, 15 एज है तो उसके अंदर कितना कैलोरी रिक्वायरमेंट होगा, उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन के रिगार्डेड मील प्लानर क्या करेगा, न्यूट्रिटिव जो वैल्यू वाली बुक होती है, लाइक यहाँ पर जो एग्जाम्पल में आपको दिखाया हुआ है वो published by the National Institute of Nutrition Hyderabad, ये एक बुक है, काफ़ी अच्छी बुक है, आपने देखी होगी तो नहीं देखी हो तो इसको आप नेट गूगल करके देखिएगा, इसके अंदर काफ़ी कुछ जानकारी रहती है nutrition के रिगार्डेड किस किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, तो सारी जानकारी यहाँ पर इसमें होती है। तो अगर मील प्लानर को ज़्यादा जानकारी नहीं है तो फिर वो कोई भी बुक है न्यूट्रिटिव वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए, लिए रेफर कर सकता है, यानी उसको ले सकता है और उसके अकॉर्डिंग उसको देख सकता है और उसके अकॉर्डिंग मील प्लान कर सकता है। तो I think यहाँ तक ये पॉइंट भी आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर है, I think ये पॉइंट भी आपको इजीली समझ में आएगा। देखिए, food selection should be done in way that the food preparation meal given या gives variety in colour, flavour, taste और टेक्सचर। देखिए यहाँ पर यह है, food selection should be done, food को सेलेक्ट इस प्रकार किया जाना चाहिए, फूड का सिलेक्शन इस प्रकार किया जाना चाहिए कि फूड प्रिपरेशन के लिए या फूड बनाने के लिए क्या होना चाहिए, फूड में वैरायटी ऑफ कलर होना चाहिए, variety of colour like flavour, variety of colour, flavour, taste या फिर टेक्सचर होने चाहिए। It should also suit the daily routine pattern of the individual and occasion. देखिए आगे इसमें ये लिखा हुआ है कि आपको फूड को इस तरीके से सेलेक्ट करना चाहिए कि फूड के प्रिपरेशन के अंदर क्या हो जाए, उसका, अ, वैरायटी ऑफ कलर्स मिले, फ्लेवर मिले, टेस्ट मिले और टेक्सचर वहाँ पर मिले, जो कि एक पर्सन की डेली जो रूटीन है, डेली जो पैटर्न है उसके अंदर वो सूट करे। अब वो किसी इंडिविजुअल के लिए हो या फिर किसी पर्टिकुलर ओकेजन के लिए हो, तो ऐसा फूड आपको, अ, सेलेक्ट करना है जिसके अंदर वैरायटी ऑफ कलर हो, फ्लावर्स हो, सॉरी फ्लेवर्स हो, उसके अलावा टेस्ट हो, उसके अलावा टेक्सचर हो। ठीक है, ये सारे क्वालिटीज़ के अकॉर्डिंग आपको फूड को सेलेक्ट करना है और फूड को डेली प्रिपरेशन के लिए या डेली रूटीन के लिए पैटर्न के अंदर वो सूट होना चाहिए। I think clearly point समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ यही है, सिंपल सा लैंग्वेज में है कि आपको फूड को इस तरीके से सेलेक्ट करना चाहिए कि फूड का कलर डिफरेंट हो, फ्लेवर उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट हो, वैरायटी वाला हो, उसके अलावा टेस्ट होना चाहिए और टेक्सचर होना चाहिए। I think clearly समझ में आ गया होगा। और फूड और meal planning के रिगार्डेड लास्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद क्लास को यहीं पर हम फिनिश करेंगे, क्योंकि आपका जो meal planning सेशन था, meal planning टॉपिक था, वो यहीं पर फिनिश हो जाता है, क्योंकि हमने सारा कुछ ऑल ओवर सारी चीज़ें हमने देख ली हैं। तो लास्ट टॉपिक हम डिस्कस करते हैं, फिर क्लास को यहीं पर फिनिश करेंगे। देखिए, basic meal plan guidelines, basic meal plan guidelines given herein herein do not include infant person who have any health problems और डिजीज। देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि अभी तक हमने जो भी दिए हैं, अभी तक हमने जो भी गाइडलाइन पढ़ी है, गाइडलाइन पढ़ी थी हमने meal planning के रिगार्डेड सेकंड सेशन में गाइडलाइन पढ़ी थी कि meal planning की क्या-क्या गाइडलाइन होती हैं। तो जो भी गाइडलाइन दी हुई हैं उन सब गाइडलाइन को हमें क्या करना है, फॉलो करना है। उन सब गाइडलाइन को फॉलो करते हुए एक पॉइंट यहाँ पर और मेंशन किया हुआ है, do not include in infant and person who have any health problem और डिजीज। यानी सारी गाइडलाइन तो हमें फॉलो करनी ही करनी है, उसके अलावा हमें बच्चों को meal planning में शामिल नहीं करना है। जो भी बच्चे हैं इन्फेंट यानी शिशु अवस्था में छोटे बच्चे हैं, उनको meal planning में शामिल नहीं करना है और ऐसे पर्सन को meal planning में शामिल नहीं करना है जिनको हेल्थ रिगार्डेड प्रॉब्लम हो, यानी हेल्थ से रिगार्डेड कोई इशू उनके साथ हो, किसी को हेल्थ, किसी की हेल्थ सही नहीं है या फिर उसको कोई डिजीज़ कंडीशन हो, तो फिर उसको भी meal planning के अंदर शामिल नहीं करना है, क्योंकि उससे हो सकता है कि, अ, उनको जो भी प्रॉब्लम है, उनको जो भी डिजीज़ है वो स्प्रेड हो जाए। इसीलिए आपको ध्यान रखना है, जो भी गाइडलाइन है उनका पालन करना है, जो भी गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग आपको मील प्लान करना है और ऐसे पर्सन को या बच्चों को इन, इन्वॉल्व नहीं करना है जिनके अंदर कोई भी हेल्थ रिगार्डेड इश्यूज हो या फिर डिजीज़ कंडीशन हो। I think जो भी पॉइंट अभी तक हमने डिस्कस किए हैं आपको समझ में आ गए हैं। तो इस सेशन के अंदर हमने डिस्कस किया है स्टेप ऑफ meal planning, जो कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो इस सेशन को यहीं पर हम फिनिश करेंगे। I think अभी तक जो भी पढ़ा है, जितनी भी क्लासेज अभी तक हमने ली हैं bpcchn के रिगार्डेड, आप सबने वो देखी होगी, नहीं देखी है तो सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, या जीवन एजुकेशन सर्च कर लीजिएगा, वहां पर आपको प्लेलिस्ट मिलेगी CHO Classes, वहां पर आपको सारी क्लासेस अवेलेबल होगी bpcchn के रिगार्डेड। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप सब कंटिन्यूसली बने रहेंगे और कंटिन्यूसली बने होंगे और सेशन को डेली अप टू डेट देख रहे होंगे। तो इसी उम्मीद के साथ आज की सेशन को फिनिश करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर बहुत ही जल्दी, जिसके अंदर हम डिस्कस करेंगे nutrition के रिगार्डेड और अदर टॉपिक्स के रिगार्डेड फर्दर सेशन। तो मिलते हैं फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस करें ताकि आने वाली हर जानकारी, हर सेशन आपको ईजिली अवेलेबल हो सके। तो thank you very much for joining this session. Have a nice day. Thank you very much.